मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार कल मागपुर्णिमा का परबथा माग का महिना विशेस रुप से नदियों सरोरों और जल स्त्रोतों से जुड़ा हुआ माना जाता है हमारे शास्त्रों में कहा गया है मागे निमगना सलीले शुशिते विमुक्त पापा तिजिवं प्रयांती अर्थात माग महिने में किसी भी पवित्र जलाशे में स्नान को पवित्र माना जाता है दुनिया के हर समाज में नदी के साथ जुड़ी ही कोई न कोई परंपरा होती ही है नदी टर पर अनेक सभिताएं भी विच्छित हुई है हमारी संस्कृती क्योंकि हजारों वर्ष पुरानी है इसने इसका विस्तार हमारी हाँ और ज्यादा मिलता है भारत में कोई ऐसा दिन नहीं होगा जब देश के किसे न किसी कौने में पानी से जुड़ा कोई उत्सव नहीं हो माग के दिनों में तो लोग अपना घर, परिवार, सुख, सुविदा छोड़कर पूरे महिने नदियों के किनारे कल्पवास करने जाता है इस बार हरिद्वार में कुम्ब भी हो रहा है, जल हमारे लिए जीवन भी है, हस्था भी है, और विकास भी धारा भी है पानी एक तरह से पारस से भी ज़्यादा महतुपूर है कहा जाता है पारस के स्पर्ष से लोहा सोने में परिवर्तित हो जाता है वैसे ही पानी का स्पर्ष जीवन के लिए जरूरी है विकास के लिए जरूरी है साथियों माग महिने को जल से जोडने का संभवत है एक और भी कारा है इसके बाद से ही सर्दियां खत्म हो जाती है और गर्मियों के दस्तव होने लगती है इसलिए पानी के सर्वक्षन के लिए हमें अभी से ही प्रयाश शुरू कर देने चाहिए। कुछ दिनों भाद मार्च महिने में ही 22 तारीकों World Water Day भी है। मुझे यूपी की आरैध्या जी ने लिखा है कि दुनिया में करोणों लोग अपने जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा पानी की कमी को पुरा करने में ही लगा देते हैं। बिन पानी सबसूम ऐसे ही नहीं कहा गया है। पानी के संकट को हल करने के लिए एक बहुत अच्छा मेसेज पस्चिम मंगाल के उत्तर दिनाजपूर से सुजित जी ने मुझे भेजा है। सुजित जी ने लिखा है कि प्रकृती ने जल के रुप में हमें एक सामुहिक उपहार दिया है। इसलिए इसे बचाने की जिम्मेदारी भी सामुहिक है। यहेज हैं जैसे सामुहिक उफभार है वैसे सामुहिक उत्तरदाइत्म भी है। सुजित जी की बात बिल्कुल सही। नदी, ताला, चील, वर्शा या जमीन का पानी इस सब हर किसी के लिए हैं साथियों एक समय था जब गाओं में कुएं पोखर इनकी देखवाल सब मिलकर करते से अब ऐसा ही एक प्रयास तमिनाडू के तिरुवन्ना मलाई में हो रहा है यहां स्थानिय लोगों ने अपने कुओं को समरक्षित करने के लिए अभ्यान चलाया हुआ है यह लोग अपने इलाके में वर्षों से बंदपड़े सारवजनी कुओं को फिर से जिवीत कर रहे हैं मद्दप्रदेश के अग्रोधा गाउं की बवीता राजपूत जिर्वी जो कर रही है उससे आप सभी को प्रेणा मिलेगी बवीता जी का गाउं मुद्देलखन में हैं उनके गाउं के पास कभी एक बहुत बड़ी जील थी जो सुब गई थी उन्होंने गाउं की ही दूसरी महलाओं को साथ लिया और जील तक पानी ले जाने के लिए एक नहर बना दी इस नहर से बारिस का पानी सीधे जील में जाने लगा अभी जील पानी से भरी रहती है साथियों उत्रा खंड के बागेश्वर में रहने वाले जगदिश कुनियाल जी का काम भी बहुत कुछ सिखाता है जगदिश जी का गाउं और आसपास का ख्षेत्रा पानी की जरुरतों के लिए एक प्राकुतरिक स्रोथ पर निर्वर था लेकिन कही साल पहले इस रोथ सुख गया इसे पूरे इलाके में पानी का संकट गहराता चला गया जगदिश जी ने इस संकट का हल व्रक्षा रोपन से करने की ठागी है उन्हें पूरे इलाके में गाउं के लोगों के साथ मिलकर हजारों पैड लगाए है और आज उनके इलाके का सुख चुका वो जलस्रोत फिल से भर गया है साथियों पानी को लेकर हमें इसी तरह अपनी सामुही जिम्मेदारियों को समझना होगा भारत के जादातर हिस्सों में मैजुन में बारुष शुरू होती है क्या हम अभी से अपने आसपास के जलस्रोतों के सभ़ाई के लिए वर्षाज जल के संचैन के लिए सो दीन का कोई अभ्यान सुरू कर सकते हैं इसी सोच के साथ अब से कुछ दिन बाद जलशक्ती मंत्रा ले द्वारा भी जलशक्ती अभियां catch the rain भी शुरू किया जा रहा है इस अभियां का मुल मंत्रा है catch the rain where it falls when it falls हम अभी से जुटेंगे हम पहले से जो rain water harvesting system है उने दुरस करवालेंगे गावों में, तालाव में, पोखरों के सफाई करवा लेंगे, जलस रोतों तक जा रहे, पानी के रास्ते के रुखावटे दूर कर लेंगे, तो जादा से जादा वर्षा जल का संचयन कर पाएंगे मेरे प्यारे देशफासियों, जब भी माग महने और इसके अध्यात्मिक सामाजिक महत्व की चर्चा होती है, ते चर्चा एक नाम के बीना पूरी नहीं होती है, ये नाम है संत्रविदार्जी का, माग गुर्णेमा के दिन ही संत्रविदार्जी की जेंती होती है, आज भी सं उनका ज्ञान हमारा पथ प्रतर्शन करता है। उन्होंने कहा था, एकई माटी के सब भांडे, सब का एको सरिजन हार। रविदास व्यापई, एकई घट भीतर, सब को एकई घडे कुमार। हम सभी एक ही मिट्टी के बरतन हैं, हम सभी को एक ने ही घड़ा है। संत्र विदास जी ने समाज में व्यापट, विकृतियों पर हमेशा खुल कर अपनी बात कही। उन्होंने इन विकृतियों को समाज के सामने रखा, उसे सुधारने की रहा दिखा ले। और तभी तो मिराजी ने कहा था, गुरु मिलियार रएदास, दीनी ज्यान की घुटकी, ये मेरा सभाग है कि मैं संत्र विदास जी की जन्मस्थली, वारानसी से जुड़ा हुआ। संत्र विदास जी के जीवन की अध्यात्विक उचाई को और उनकी उर्जा को मैंने उस तिर्थ स्थल में अनुभव किया है। साथियो, रविदास जी कहते थे, करम बंधन में बंद रहियो, फल की नात जियो आज, कर्म मानुस का धर्म है, सत भाखे रविदास। अर्थात, हमें लिरंतर अपना कर्म करते रहना चाहिए, फिर फल तो मिलेगा ही मिलेगा। यानि कर्म से सिद्धी तो होती ही होती है। हमारे युवाओं को एक और बात संत्र विदास जीवित से जरूर सिखनी चाहिए। युवाओं को कोई भी काम करने के लिए खुद को पुराने तौर तरीकों में बांधना नहीं चाहिए। आप अपने जीवन को खुद ही तै करिए, अपने तौर तरीके भी खुद बनाईए और अपने लक्ष भी खुद ही तै करिए। अगर आपका विवेक, आपका आत्म विश्वास मजूद है, तो आपको धुनिया में किसी भी चीज से डरने की जरूरत नहीं है। मैं ऐसा इसलिए कहता हूँ, क्योंकि कई बार हमारी वा, एक चली आ रही सोच के दबाव में वो काम नहीं कर पाते, जो करना वाकई उन्हें पसंद होता है। इसलिए आपको कभी भी नया सोचने, नया करने में संकोष नहीं करना चले। इसी तरह संत रजजास जी ने एक और महत्वपूर संदेश दिया है। ये संदेश हैं अपने पैरों पर खड़ा हुआ। हम अपने सपनों के लिए किसी दूसरे पर निर्भर रहें, ये बिलकुल ठिक नहीं है। जो जैसा है वैसा चलता रहे। रविदाज जी कभी भी इसके पक्षमे नहीं थे। और आज हम देखते हैं कि देश का युवा भी इस सोच के पक्षमे बिलकुल नहीं है। आज जब मैं देश के युवाओं में इनोवेटिव स्पिरिट देखता ह। तो मुझे लगता है कि हमारे युवाओं पर संत्र रविदाज जी को जरूर गर्व होता ह। मेरे पैरे देश वाचियों, आज नेशनल साइश देवी है। आज का दिन भारत के महान वैज्ञानिक डॉक्टर स्रीवी रमन जी द्वारा की गई रमन इफेक खोज को समर्पित है। केरल से योगेश्वरन जी ने नमो एप पर लिखा है कि रमन इफेक की खोज ने पूरी विज्ञान की दिशा को बदल दिया था। इससे जुड़ा हुआ इस बहुत अच्छा संदेश मुझे नासिक के स्नेहिल जी ने भी भेजा है। स्नेहिल जी ने लिखा है कि हमारे देश के अंगिनत वैज्ञानिक हैं जिनके योगदान के बिना साइन्स से तनी प्रगति नहीं कर सकते हैं। हम जैसे दुनिया के दूसरे वैज्यानिकों के बारे में जानते हैं वैसे ही हमें भारत के वैज्ञानिकों के बारे में भी जानना चाहिए। मैं भी मन की बात के इंसरोता हूं की बात से सहरत हूं। मैं जरूर चाहूंगा कि हमारी युवा भारत के वज्ञानिक इतिहास को, हमारे वज्ञानिकों को जाने, समझे और खूब पढ़े हैं। साथियों, जब हम साइंस की बात करते हैं, तो कई बार इसे लोग फिजिक्स, केमेस्ट्री, और फिर लेप्स तक ही सिमित कर देते हैं। लेकिन साइंस का विस्तार तो इससे कहीं ही ज़्यादा है। और आत्मनिवर भारत अभियान में, साइंस की सक्ति का भौत दूधान भी है। हमें साइंस को लैब टू लेंड के मंत्र के साथ आगे बढ़ाना होता। उधान के तौर पर हैदराबाद के चिंतला भेंकट रेडी जी है। रेडी जी के एक डॉक्टर मित्र ने उन्हें एक बार विटामिन D की कमी से होने वाली बीमारियां और उसके खत्रों के बारे में बताया। रेडी जी के थान हैं। उन्होंने सोचा कि वो इस समस्या के समाधान के लिए क्या कर सकते हैं। इसके बाद उन्होंने महनत की और गेहूं चावल की ऐसी प्रजात्यों को विक्सित की जो खास तोर पर विटामिन D से युक्त है। इसी महने उन्हें World Intellectual Property Organization जीनेवा से पेटेंट भी मिली है। ये हमारी सरकार का सोभाग है कि वेंकर ट्रेडी जी को पिछले साल पदमस्री से भी सम्मानित किया था। ऐसे ही बहुत इनोवेटिव तरीके से लदाक के उर्गेन फुट्सोग भी काम कर रहे हैं। उर्गेन जी इतनी उचाई पर और्गेनिक तरीके से खेती करके करीब 20 फसले उगा रहे हैं। वो भी सैकलिक तरीके से यानि वो एक फसल के वेश को दूसरी फसल में खात के तौर पर इसमाल काल देते हैं। हैरे कमाल की बार। इसी तरह गुजरात के पाटन जिले में कामराज भाय चौधरी ने घर में ही सहजन के अच्छे बीज विक्सित किये हैं। सहजन को कुछ लोग सरगवा बोलते हैं। इसे मोरिंगा या ड्रम स्टिक भी कहा जाता है। अच्छे बीजों की मदद से जो सहजन पैदा होता है। उसकी क्वालिटी भी अच्छी होती है। अपनी उपज को वो अप तमिलनाडू और पश्चिम मंगाल भेज कर अपनी आई भी बढ़ा रहे हैं। साथियों, आज कल चिया सिर्स का नाम आप लोग बहुत सुनते हों। हेल्थ एवर्नेस से जुड़े लोग इसे काफी महत्र देते हैं। और दुनिया में इसकी बड़ी मांग भी है। भारत में इसे जादा तर भार से मंगाते हैं। लेकिन अब चिया सिर्स में आत्मे निर्भरता का बिढ़ा भी लोग उठा रहे हैं। ऐसे ही यूपी के बारामंग की में। अरिश्चंद्र जी ने चिया सिर्स की खेती शुरू की है। चिया सिर्स की खेती उनकी आई भी बढ़ाएगी और आत्मंदिर भर भारत अभियान में बदर भी करेगी। साथियों एग्रिकल्चर वेस्ट से वेल्थ क्रियर करने के भी कई प्रयोग देश भर में सबलता परवक चल रहे हैं। जैसे मदुरे के मुर्गे संजी ने केले के वेस्ट से रस्सी बनाने की एक मशीन बनाई है। मुर्गे संजी के इस इनोवेशन से परियावरण और गंदकी का भी समाधान होगा और किसानों के लिए अतिरिक्त आय का रास्ता भी वनेगा साथियों मन की बात के सुवताओं को इतने सारे लोगों के बारे में बताने का मेरा मकसद यही है कि हम सभी इन से प्रेणा लें जब देश का हर नागरिक अपने जीवन में विज्ञान का विस्तार करेगा हर क्षेत्र में करेगा तो प्रगति के रास्ते भी खुलेंगे और देश आत्मनेरवर भी बनेगा और मुझे विश्वात है कि देश का हर नागरिक कर सकता है मेरे पहरे साथियों कोलकाता के रंजम जी ने अपने पत्रे में बहुत ही दिल्चस्प और बुनियारी सवाल पूछा है और साथ ही बहतरीन तरीके उसका जवाब भी देने की कोशिश की है वे लिखते हैं कि जब हम आत्मनिर्वर होने की बात करते हैं तो इसका हमारे लिए क्या आर्थ होता है इसी सवाल के जबाब में उन्होंने खुदी आगे लिखा है कि आत्मनिर्वर भारता ब्यान केवल एक गवर्मेंट पॉलिसी नहीं है बलकि एक नेशनल स्पिरिक है वो मानते हैं कि आत्मनिर्वर होने का आर्थ है कि अपनी किस्वत का फैसला खुद करना यानि स्वयम अपने भाग्य का नियंता होना रंजन बाबु की बाद सो टका सही है उनकी बाद को आगे बढ़ाते हुए मैं ये भी कहूंगा कि आत्मनिर्वरता की पहली शर्त होती है अपने देश की चीजों पर घर्व होना अपने देश के लोगों द्वारा बनाई वस्तुओं पर घर्व होना जब प्रतेग देश्वासी घर्व करता है प्रतेग देश्वासी जुड़ता है तो आत्मनिर्वर भारत सिर्फ एक आर्थिक अभ्यान नह रहकर एक नेशनल स्पिरिट बन जाता है। जब आस्मान में हम अपने देश में बने फाइटर प्लेन टेजस को कलाबाजिया खाते देखते हैं, जब भारत में बने टेंग, भारत में बनी मिसाइले हमारा घवरों बढ़ाते हैं, जब समरुद्ध देशों में हम मैट्रो ट्रेन के मेडी निंज्या कोचेट देखते हैं, जब दरजनों देशों तक मेडी निंज्या कोरोना वेक्सिन को पहुंचते ही देखते हैं, तो हमारा माथा और उंचा हो जाता है। और ऐसा ही नहीं है, कि बड़ी-बडी चीजें ही भारत को आत्मे दिर्वर बनाएगी। भारत में इस गवरों को बढ़ाना होगा। जब हम इसी सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तभी सही माइने में आत्मनिर्वर बन पाएंगे। और साथियों, मुझे खुशी है कि आत्मनिर्वर भारत का ये मंत्र देश के गाउं गाउं में पहुंच रहा है। विहार के बेतिया में यही हुआ है, जिसके बारे में मुझे मीडिया में पढ़ने को मिला। बेतिया के रहने वाले प्रमोच जी है। दिल्ली में एक टेक्निशन के रूप में LED बल्ब बनाने वाली फैक्टरी में काम करते हैं। उन्होंने इस फैक्टरी में कायर करने के दोरां पूरी प्रक्र प्रमोच जी को अपने हर वापिस लोटना बड़ा। आप दानते हैं लोटने बाद प्रमोच जी ने का किया। उन्होंने खुद LED बल्ब बनाने के छोटी सी उन्टीटी दिरूगर दी। उन्होंने अपने खेत्रे के कुशिवाओं को साथ लिया। और कुशी महिनों में फैक्टरी वर्कर से लेकर फैक्टरी ओनर पनेटावार सफर पुर्णा कर दिया। वह भी अपने ही घर में रहते हुए। एक और वुदान है क्यूपी के गड़ मुक्टिश्वत से संतोष जी मांक संतोष जी ने लिखा है कि कैसे कोरोना काल्में उन्होंने आप दाको पारिगर थे चटाई बनाने का काम करते थे कुरोना के समय जब बाकी काम रुखे तो इन लोग ने बड़ी उर्ज्यावार उत्साग के साथ चटाई के और मिलने शुरू हुए संतोष जी ने यह भी बताया है कि मैं तो हर्याना में रहता हूँ लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप असम के लोगों और विशेश रूप से काजी रंगा के लोगों की चर्चा करें मुझे लगा कि मयूर जी राइनों के बारे में बाता है जिने वहां का गवरो कहा जाता है लेकिन मयूर जी ने काजी रंगा में वाटर फाल्स की संख्या में हुई बडोधरी को लेकर असम के लोगों की सरहना के लिए कहा है मैं डून रहा था कि हम वाटर फाल्स को साधान सब्दों में क्या कह सकते हैं तो एक शब्द मिला जल पक्षी ऐसे पक्षी जिनका बसे रहा पैड़ो पर नहीं पानी पर होता है जैसे बतक वगएरे काजी रंगा नेशनल पार्क एंड टाइगर रिजर आथोरिटी कुछ समय से एन्यूल वाटर फाल्स सेंसेंस करती आ रही है इस सेंसस से जल पक्षियों की संख्या का पता कलता है और उनके पसंदिदा हैविटेट की जानकारी मेंती है अभी दो-तिन सब्ता पहले ही सर्वेट फिर हुआ है आपको भी ये जानकर खुशी होगी कि इस बार जल पक्षियों के संख्या पिछले वर्स की तुलना में करीब 175 प्रतिशक जदा आई है इस सेंसस के दोरान काजी रंगा नेशनल पार्क में वर्स की कूल 112 स्पेसिस को देखा गया है इन में से 58 प्रतिशिस यूरोप, सेंटरल एशिया और इस्ट एशिया सही दुनिया के विविन हिस्सों से आए विंटर माइगरेंट से है इसका सबसे महतोपुन कारण ये है कि हम बहतर वाटर कंजर्वेशन होने के साथ हुमन इंटर्वियरंस बहुत कम है वैसे कुछ मामलों में पॉजिटिव हुमन इंटर्वियरंस भी बहुत महतोपुन होता है असम के स्री जादव पाएंग को ही देख लिजिए आप में से कुछ लोग उनके बारे में जरूर जानते होंगे अपने कारियों के लिए उन्हें पद्म सम्मान मिला है स्री जादव पाएंग वो सक्स हैं जिनोंने असम्मे मजूली आइलेंड में करीब 300 हेक्टर प्लांटेशन में अपना सक्रिय योगदान दिया है वे वन सवरक्षन के लिए काम करते रहे हैं और लोगों को प्लांटेशन एवं बायोडाइवर्सिटिक के कंजर्वर्शन को लेकर परिरीद करने में भी जुटे हुए साथियों असम्में हमारे मंदिर भी पकूती के सवरक्षन में अपनी अलगी भूमी का निभारा है यदि आप हमारे मंदिरों को देखेंगे तो पाएंगे कि हर मंदिर के पास तालाब होता है हजो स्थित हयागरिव मधेब मंदिर सोनितपूर के नागशंकर मंदिर और गुवाटी में स्थित उगरतारा टेंपल के पास इस प्रकार के कई तालाब है इनका उपयोग विलुप्त होते हैं, कच्छूओं की प्रजातियों को बचाने के लिए किया जा रहा है, असम में कच्छूओं की सबसे अधिक प्रजातिया पाई जाती है, मंदिरों के ये तालाब, कच्छूओं के सर्वरक्षन, प्रजिनन और उनके बारे में होना जरूरी है, कुछ सोचते हैं कि दूसरों को कुछ सिखाने के लिए आपका टीचर होना जरूरी है, इस सोच को चुनवती देने वेले व्यक्ति हमेशा सरहानिय होते हैं, अब जैसे क्या कोई किसी को सोल्जर बनने के लिए प्रसिक्षित करता है, तो क्या उसको सहिनिक होना जरूरी है आप सोच रहे होंगे कि हाँ जरूरी है लेकिन यहां थोड़ा सा ट्रिष्ट है माइक गौफर कमलकान जी ने मीडिया की एक रिपोर्ट साजा की है जो कुछ अलग बात कहती है ओडिसा में अरा खुडा में एक सज्जन है नायक सर वैसे तो इनका नाम इनका नाम सिलू नायक है पर सब उन्हें नायक सर ही बुलाते हैं दर असल वे मैन अना मिशन है वह उन युवाओं को मुप्त में प्रसिक्षित करते हैं जो सेना में शामिल होना चाहते हैं नायक सर के और्गनेशन का नाम महा गुरू बट्रेलियन है इसमें फिजिकल फिटनेस से लेकर इंटर्व्यूस तक और राइटिंग से लेकर ट्रेनिंग तक इन सभी पहलूँ के बारे में बताये जाता है आपको यह जानकर हैरानी होगी है कि उन्होंने जिन लोगों को प्रस्रिक्षन दिया है उन्होंने फल से ना जल से ना वायू से ना CRPA, BSA ऐसे ऐसे यूनिफार्म फोर्सिस में अपनी जगह बना ही है वैसे आप यह जानकर भी आस्टेरे से भर जाएंगे कि सिलू नायक जिने खुद ओडिशा पुलीस में भरती होने के लिए प्रयास किया था लिकिन वो सफल नहीं हो पाई इसके बावजुद उन्होंने अपने प्रक्षिक्षन के दम पर अनेक युवाओं को राश्टर सेवा के योगे बनाया है आईए हम सब मिलकर नायक सर को सुप्रामना दे कि वह हमारे देश के लिए और अधिक नायकों को तयार करें साथियों कभी कभी बहुत छोटा और साधान सा सवाल भी मन को जगजोर जाता है यह सवाल लंबे नहीं होते हैं बहुत सिंपल होते हैं फिर भी भी हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं कुछ दिन पहले हैदरबार की अपणा रेडी जी ने मुझसे ऐसा ही एक सवाल पूशा उन्होंने कहा कि आप इतने साल से पी-एम है इतने साल सी-एम रहें क्या और खुद से कहा मेरी एक कमी ये रही कि मैं दुनिया की सबसे प्राचिन भाषा तमिल सिखने के लिए बहुत प्रयास नहीं कर पाया मैं तमिल नहीं सिख पाया यह एक ऐसी सुन्दर भासा है जो दुनिया भर में लोग प्रिये हैं बहुत से लोगों ने मुझे तमिल भासाओं के स्थली हैं जो हमारी संस्कृति और गवरों का प्रतीक है भाषा के बारे में बात करते हुए मैं छोटी सी इंट्रेस्टिंग प्लीप आप सब के साथ साजा करना चाहता हूं भवताम शर्वेशाम हार्दम हार्दम स्वागतम अस्ते एकता मुर्ति याहा दक्षिन तह साथ पूला परवत माला अस्ते एकता मुर्ति याहा वाम तह विध्याचल परवत माला अस्ते एकता मुर्ति याहा नर्मदा नदिश्य उपरी भागे वर्तते अहम एकता मुर्ति यहां कार्य करता अस्ति सर्दार वल्लभाई पटे लहा लोहा पूरुष रहा इती उच्यते दरसल अभी जो आप सुन रहे थे वो स्टेची अफ उनिटी पर एक गाईल्ड संस्कृत में लोगों को सर्दार पटेल की दुनिया के सबसे उची प्रतिमा के बारे में बता रही ह आपको जानकर खुशी होगी कि केवडिया में पंदरा से जादा गाईल धारा प्रभाज संस्कृत में लोगों को गाईल करते हैं अब मैं आपको एक और आवाज सुनवाता हूं आप भी इसे सुनकर हैरान हो गए होंगे दरसल यह संस्कृत में की जा रही क्रिकेट कमेंट्री है वाराणसी में संस्कृत महाविद्यालों के बीच एक क्रिकेट प्रोनामेंट होता है यह महाविद्याला है सास्त्रार्थ महाविद्याले स्वामी वेदानती वेधवित्यापित्र श्री ब्रह्मवेद विढ़ाले और इंट्रनेशनल चंद्रमवली Charitable Trust । इस टूर्णमेंट के मेंचों के दोरा कमेंट्री संस्कृत में भी की जाती है अभी मैंने उस कमेंटरी का एक भहुती छोटा सा हिस्सा आपको सुनाया यही नहीं इस टूर्णामेट में खिलाडी और कमेंटेटर पारमपारीक परिधान में नजराते हैं यही आपको एनरजी, एकसाइडमेंट, सस्पेंस, सब कुछ एक साथ चाहिए तो आपको खेलों की कमेंटरी सुननी चाहिए टीवी आने से बहुत पहले स्पॉर्ट्स कमेंटरी भी वो माध्यम थी जिसके जरिये, क्रिकेट और होकी जैसे खेलों का रोमांच देज भर के लोग महसूस करते थे टेनीस और फुटबॉल मैचो के कमेंटरी भी बहुत अच्छी तरहसे पेश की जाती है हमने देखा हैं कि जीन खेलों में कमेंटरी संबुर्द है उनका प्रचार प्रसार बहुत तेजी से होता है हमारे यहां भी बहुत से भार्तिय खेल हैं लेकिन उन में कमेंट्री कल्चर नहीं आया है और इस वज़े से वो लोग जोने के स्थिति में है मेरे मन में एक विचार है क्यों अलग-अलग स्पोर्ट्स और विशेशकर भारत के खिलों की अच्छी कमेंट्री अधिक से अधिक भाशाओं में हो हमें इसे प्रुशाइद क देने के बारे में जरूर सोच नहीं है लिए खेल मंत्रा ले और प्राइवेट समस्तान के सयोगियों से इस बारे में सोचने का आघरा करूँगा मेरे प्यारे युवासाथियों आने वाले कुछ महिने आप सब की जीवन में विशेश महत्त रखते अधिकतर युवासाथि भरियर नहीं, हंसते हुए एक्जाम देने जाना है और मुस्कराते हुए लोटना है, किसी और से नहीं अपने आप से ही स्परधा करनी है, परियाप तन्निंद भी लेनी है और टाइम मेनेजमेंट भी करना है, खेलना भी नहीं छोड़ना है क्योंकि जो खेले वो खेले रिविजन और याद करने के स्मार्ट तरीके अपनाने है यहनि कुल मिलाकर इन एक्जाम्स में अपने बेस्ट को बहार लाना है आप सोच रहे होंगे यह सब होगा कैसे हम सब मिलकर इह करने वाले है हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी हम सब करेंगे परिक्षा पे चर्चा लेकिन मार्च में होने वाली परिक्षा पे चर्चा से फैले मेरी आप सभी अग्जाम वारियर से, पैरेंट से और टीचर से रिक्वेस्ट है कि अपने अनुभव, अपने टीप्स जरूर शेर करें, आप माई गौव पर शेर कर सकते हैं, नरेंद मोदी एप पर शेर कर सकते हैं, इस बार की परिक्षा पे चर्चा में युवाओं के साथ साथ, पैरेंट्स और टीचर्स भी आमत्रीट हैं, कैसे पार्टिसिपेट करना है, कैसे प्राइज जीतने है, कैसे मेरे साथ डिस्कुसन का अउसर पाना है, यह सारी जानकारियां आपको माई गौव पर मिलेगी, अब तक एक लाग से अधिक विद्यार से करीब 40,000 पैरेंट्स और तकरीबन 10,000 टीचर्स भाग ले चुके हैं, आप भी आज ही पार्टिसिपेट कीजिए, इस कोरोना के समय में मैंने कुछ समय निकाल कर, एक्जाम वारियर बुक में भी कई नए मंत्र जोड दिये हैं, अब इसमें पैरेंट्स के लिए भी कुछ मंत्र एट किये गए हैं, इन मंत्रों से जुड़ी धेर सारी इंट्रेस को जरूर ट्राय करके देखिए, सबी वासाथियों को आने वाली परिक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुब कामना हैं, मेरे प्यारे देश्वासियों, मार्च का महिना हमारे फाइनांसियल येर का आखरी महिना भी होता है, इसलिए आप मैं से बहुत से लोगों के लिए क काफी व्यस्तता भी रहेगी, अब जिस तरह से देश में आर्थिक गतिविधिया तेज हो रही हैं, उससे हमारे व्यापारी और उद्यमी साथ्यों की व्यस्तता भी बहुत बढ़ रही हैं, इन सारे कारियों के बीश हमें कोरोना से सावधानी कम नहीं करनी हैं, आप सब स् खुश रहेंगे, कर्तव या पतपर डटे रहेंगे, तो देश तेजी से आगे बढ़ता रहेगा, आप सभी को त्योहारों के अग्रिम शुब कामनाएं, साथ साथ कोरोना के समन में जो भी नियमों का पानन करना है, उसमें कोई धिलाई नहीं आनी चाहिए, बहुत बहुत झाल